उत्तराखंड राज्य निर्माण के समय जहां पृथक राज्य उत्तराखंड की विकास की दृष्टि से डिमांड थी, वहीं जो विचारकों ने और जो विशेषकर रक्षा से जुड़े हुए लोग थे, उनके इसके पीछे यह भी सोच थी कि उत्तराखंड राज्य का निर्माण ये सामरिक दृष्टि से भी जरूरी है और उत्तराखंड की सीमाएं चीन, नेपाल जैसे देशों से लगती हैं। ऐसे में जब हम आज के परिप्रेक्ष्य में इसका विचार करते हैं तो सीमाओं पर हमारी जो सेवाएं हैं, चाहे हवाई सेवाएं हों, रोड की सेवाएं हों, रेल की सेवाएं हों, वो बेहतर होना समझा गया। और इसी दृष्टि से राज्य सरकार ने बीआरओ को भरपूर मदद किया, चाहे लिपुलेख सड़क हो, नीति घाटी की सड़क हो, माणा घाटी की सड़कें हों, उनको बहुत तेज़ी से इस दौरान हमने उनका विस्तार करने में सहयोग किया। और उत्तराखंड देश के उन राज्यों में है जहां पर बीआरओ का सबसे अच्छा परिणामकारी कार्य रहा है और उनको सम्मानित भी किया गया है। 3 हवाई पट्टियां पिथौरागढ़, चिन्यालीसौड़ और गौचर, ये सीमांत क्षेत्रों में सामरिक दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। राज्य सरकार ने इन तीनों हवाई पट्टियों का जो रक्षा से जुड़े हुए हमारे लोग हैं, अधिकारी हैं, इस पर हमारी कई दौर की मीटिंगें हुई। इनका विस्तार कैसे किया जा सकता है उस पर विचार हुआ और ये भी विचार हुआ कि अल्मोड़ा ज़िले में जो चौखुटिया है वहाँ पर भी हमको भविष्य की दृष्टि से एक हवाई पट्टी विकसित करना चाहिए। पिथौरागढ़ हवाई पट्टी में कुछ भवन ये बाधक बन रहे थे और इसलिए उनको हटाने का निर्णय लिया गया। उसके लिए उन लोगों के लिए मुआवजे की व्यवस्था की गई। इसी तरह से चिन्यालीसौड़ में उसमें कुछ चीज़ें जुड़ रही हैं। जो गौचर की हवाई पट्टी है उसमें क्योंकि दोनों तरफ से बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं और उन पे लैंडिंग करने में दिक्कतें हैं और इसलिए सेना के साथ, क्योंकि विशेषज्ञ जो पहाड़ काटने के वो सेना के पास हैं, जो पहाड़ों को काट सकते हैं ऐसे उपकरण सेना के पास हैं, तो सेना के लोगों से भी बात हुई है। लेकिन राज्य सरकार के द्वारा जो भी उसके लिए किया जा सकता था वो किया गया है।